Hello dear student, how are you. आज 2 मई 2024 है और अभी अभी Jharkhand academic council jac board के तरफ से आप लोगों के स्क्रूटनी टेस्ट के लिए बहुत बड़ी अपडेट जारी कर दिया गया है। Jharkhand academic council jac board के तरफ से स्क्रूटनी टेस्ट यानी कि कॉपी रीचेक करने के लिए जो है वो ऑफिशियल नोटिस अपलोड कर दिया गया है। इस वीडियो में डिटेल में हम आप लोगों को बताएंगे कि फॉर्म कब से कब तक भरा जा रहा है, फॉर्म आपको किस तरीके से भरना है, फॉर्म के लिए कितना फी लगेगा और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि कौन-कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन स्टूडेंट को स्क्रूटनी टेस्ट यानी कि अपना कॉपी रीचेक करवाने के लिए फॉर्म भरना चाहिए और किन-किन स्टूडेंट को फॉर्म नहीं भरना चाहिए। क्योंकि अगर आपको ये लगता है कि आपका किसी सब्जेक्ट में एग्जाम बहुत अच्छा गया था और उस सब्जेक्ट का कॉपी ठीक से नहीं चेक होने की वजह से आप लोगों का मार्क्स कम आया, या आपको ऐसा लगता है कि इस सब्जेक्ट में तो हम फेल हो ही नहीं सकते हैं, हम बहुत अच्छा से पेपर दिए थे लेकिन कॉपी ठीक से चेक नहीं होने की वजह से हमको नंबर कम आया, ये सोच के अगर आपका 8 नंबर, 10 नंबर, 15 नंबर कम आ रहा है, या आप अगर ये एक्सेप्ट कर रहे हैं कि कॉपी को रीचेक करवाने से, उसका स्क्रूटनी टेस्ट करवाने से अगर आपका 5 नंबर, 10 नंबर, 15 नंबर, 20-25 नंबर बढ़ेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। झारखंड बोर्ड ने साफ-साफ कह दिया है कि कौन-कौन से स्टूडेंट को स्क्रूटनी टेस्ट भरना चाहिए और किस-किस कंडीशन पे आपका कॉपी को रीचेक किया जाएगा। अगर आप उन कंडीशंस पे आते हैं तो ही आपको स्क्रूटनी टेस्ट का फॉर्म भरना चाहिए, नहीं तो फॉर्म भरना नहीं चाहिए। तो इस वीडियो में हर एक चीज को डिटेल में देखेंगे, थोड़ा सोच समझ के ध्यान में रखते हुए स्क्रूटनी टेस्ट आप भरोगे, ठीक है। और स्क्रूटनी टेस्ट आपको भरना सही है या नहीं है वो हम आप पे छोड़ते हैं, आपको हम सारा सरकमस्टेंसेस समझा देंगे, हर एक पॉइंट आपको समझा देंगे। उसके बाद आपको अगर लगता है कि नहीं स्क्रूटनी टेस्ट आपके लिए सही है तो आप भरना, अगर लगता है कि स्क्रूटनी टेस्ट सही नहीं है आपके लिए तो आप उसमें पैसा वेस्ट मत करना। इससे अच्छा आप इंप्रूवमेंट एग्जाम या अगर फेल हो गए हैं तो कंपार्टमेंटल एग्जाम आप दे सकते हो। इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंटल एग्जाम का जैसे ऑफिशियल अपडेट आएगा हम उसका जानकारी आप लोगों को दे देंगे। तो इस वीडियो में पूरा डिटेल्ड में जो official update Jharkhand academic council के द्वारा क्लास टेंथ यानी कि इन, अ, क्लास टेंथ यानी कि सेकेंडरी यानी कि माध्यमिक बोर्ड और जो आपका इंटरमीडिएट बोर्ड आया है उसके लिए क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए जो आपका, अ, स्क्रूटनी टेस्ट यानी कि रीचेकिंग का फॉर्म आया है उसको हम डिटेल में समझा रहे हैं। हर एक चीज को अच्छा से समझना, ठीक है, क्योंकि गलती मत करना, नहीं तो सिर्फ आपका इससे समय और पैसा वेस्ट होगा और कुछ नहीं। इसलिए अच्छे से हर एक चीज को समझना। तो देखो ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो ये जो है वो प्रेस रिलीज किया गया है Jharkhand academic council jac board के तरफ से, ठीक है। हम इस नोटिफि ये जो हम लोगों का न्यूज है ये झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा आया है, इसको हम टेलीग्राम चैनल पे आपको दे देंगे। Rahul commerce academy Telegram channel पे ज्वाइन कर लो। jac board के तरफ से जो भी अपडेट आता है आपके पढ़ाई से रिलेटेड हम सब चीज वहां आपको दे देते हैं। अब देखो इसको अच्छे तरीके से हम आप लोगों को समझा रहे हैं, एकदम अच्छे से इन चीजों को समझना। देखो लिखा गया है झारखंड अधिविद्य परिषद रांची, ठीक है। यहाँ बोला गया है वार्षिक, वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट विज्ञान वाणिज्य एवं कला संकाय यानी कि क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का तीनों ही स्ट्रीम के लिए परीक्षा 2024 के पुनर्निरीक्षण के संबंध में आवश्यक सूचना। पुनर्निरीक्षण मतलब कि होता है रीचेक, जिसको हम लोग स्क्रूटनी टेस्ट बोलते हैं। अब एकदम अच्छा से समझना जो हम आप लोगों को समझा रहे हैं।
एतद द्वारा वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट विज्ञान, वाणिज्य एवं कला संकाय परीक्षा 2024 से संबंधित सभी छात्र छात्राओं, अभिभावकों एवं विद्यालयों, महाविद्यालयों, प्लस टू विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों या प्राचार्यों को सूचित किया जाता है कि वार्षिक एवं इंटरमीडिएट विज्ञान, वाणिज्य एवं कला संकाय की परीक्षा 2024 के जो छात्र छात्रा अपने विषय या विषयों के प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं है, वे स्क्रूटनी के लिए अपना आवेदन दिनांक 2 मई 2024 से 17 मई 2024 तक झारखंड अधिविद्य परिषद की वेबसाइट www.jsc.jharkhand.gov.in/jac के माध्यम से ऑनलाइन जमा करेंगे। अब ध्यान से समझना ये क्या बोल रहा है। ये बोल रहा है कि क्लास टेंथ और class twelfth arts commerce science का कोई भी ऐसा स्टूडेंट जिनका अभी 2024 में एग्जाम हुआ है, अगर वो अपने मार्क्स से संतुष्ट नहीं है, अगर वो अपने कोई सब्जेक्ट को एक या एक से अधिक सब्जेक्ट का अगर वो रीचेक करवाना चाहते हैं, तो वैसे स्टूडेंट दो मई दो हज़ार, दो मई 2024 से लेकर के 17 मई 2024 तक ऑनलाइन फॉर्म भरा जा रहा है, जिसको आप www.jsc.go.jharkhand.gov.in/jac इस वेबसाइट पर जाके ऑनलाइन, ऑनलाइन कॉपी रीचेक करने के लिए आप अपना फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो फॉर्म को अप्लाई करने का डेट कब से कब तक है, तो 2 मई से लेकर के 17 मई तक फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो। कैसे अप्लाई करना है फॉर्म, ऑनलाइन अप्लाई करना है, कहां से अप्लाई करना है, तो इस वेबसाइट में जाके आप अप्लाई कर सकते हो, या तो आप मोबाइल से अप्लाई कर सकते हो या किसी कैफे में जाके अगर करना होगा तो आप कैफे में जाके कर सकते हो, और सारा काम आपका ऑनलाइन होगा। ठीक है, ऑफलाइन कॉलेज में कुछ नहीं होगा, हर चीज का फॉर्म, इसका पूरा फॉर्म ऑनलाइन भरा जाएगा। अब देखो आगे और साफ कर दिया गया है, स्क्रूटनी के लिए आवेदन जमा करने की विधि निम्नवत है। अब देखो आप किस तरीके से स्क्रूटनी का जो है वो फॉर्म भरोगे, हम समझा दे रहे हैं, हम आपको मेन मेन चीज सिर्फ समझा दे रहे हैं। अभी देखो क्लास टेंथ का जो स्टूडेंट है, जो अगर अपना कॉपी को रीचेक करवाना चाहते हैं तो पर सब्जेक्ट रीचेक का फी उसका 450 रुपया लगेगा। किसका? क्लास टेंथ का। अगर क्लास टेंथ का कोई भी स्टूडेंट है, अगर एक पेपर का, एक पेपर का अगर चेकअप रीचेक करवाना है तो 400, दो पेपर का होगा तो और 400, जो 450 जोड़ लो यानी कि 900, और तीन पेपर का कराना होगा तो और 450, यानी पर पेपर आपका 450 रुपया लगेगा। वहीं अगर बात करें क्लास ट्वेल्थ का, आर्ट्स कॉमर्स और साइंस स्ट्रीम में से कोई भी स्ट्रीम के स्टूडेंट है आप लोग, तो पर सब्जेक्ट आपको 750 रुपया लगेगा। एक सब्जेक्ट का कराना है 750, दो सब्जेक्ट का कराना है तो फिर 750 यानी कि 1500 रुपया, और तीन सब्जेक्ट का है तो पंद्रह सत्रह सत्रह सात सौ पचास, सात सौ पचास, सात सौ पचास रुपया, यानी आपको एक पेपर में कराना है तो 750, दो पेपर में कराना है तो उसको दो से मल्टीप्लाई, तीन का करना है तो तीन, पर सब्जेक्ट का 750 रुपया लगेगा ट्वेल्थ वालों का, और पर सब्जेक्ट 450 रुपया लगेगा टेंथ वालों का। क्लियर है? फॉर्म कब से फिलअप होगा? 2 मई से लेकर 17 मई तक। कैसे फिलअप होगा? ऑनलाइन फिलअप होगा। कहां से करेंगे? कैफे से करेंगे। कितना फी लगेगा? टेंथ वालों का 450 रुपया पर सब्जेक्ट लगेगा, और आर्ट्स कॉमर्स साइंस ट्वेल्थ वालों का 750, ठीक है। हाँ, अगर आपने इतना कर लिया और आपको ये लगेगा कि चलो यार अब तो हम फॉर्म फिलअप कर दिए, अब तो मेरा नंबर बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है। देखो साफ साफ बोल रहा है कि आपका जो रिजल्ट है वो किस कंडीशन पे आपका मार्क्स को, आपका आंसर शीट को किस कंडीशन पे चेक किया जाएगा। ध्यान से सुनो, स्क्रूटनी मात्र सैद्धांतिक परीक्षा अर्थात उत्तर पुस्तिका के माध्यम से आयोजित परीक्षा के लिए ही मान्य होगा। प्रैक्टिकल एवं इंटरनल असेसमेंट में प्राप्त अंकों की स्क्रूटनी पर विचार नहीं किया जाएगा। इसका मतलब आपका जो भी कॉलेज में प्रैक्टिकल का एग्जाम हुआ था, प्रैक्टिकल का एग्जाम का स्क्रूटनी में टेस्ट नहीं होगा। आप सेंटर में जाकर के जो एग्जाम दिए हैं और एग्जाम में जो सब्जेक्टिव थ्योरेटिकल, जो थ्योरेटिकल एग्जाम दिए हैं, सैद्धांतिक मतलब होता है थ्योरेटिकल, जो आपने थ्योरेटिकल एग्जाम दिया है उसका ही कॉपी आपका चेक होगा। यानी सेंटर में जाके जो आपने एग्जाम दिया है थ्योरी का, थ्योरेटिकल का, उसी का आपका टेस्ट होगा। यानी कि कॉलेज के तरफ से जो प्रैक्टिकल नंबर मिला है आपको उसके ऊपर इसमें विचार नहीं किया जाएगा। क्लियर? और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये है जो हम अभी आप लोगों को बता रहे हैं, एकदम अच्छा से समझना इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट। स्क्रूटनी में मात्र निम्न बिंदुओं पर ही विचार किया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है ये चीज। अगर आपको लगता है कि आप स्क्रूटनी का फॉर्म भर दोगे और आपका कॉपी को रीचेक कर दिया जाएगा तो नहीं। किस कंडीशन पे आपका कॉपी को रीचेक किया जाएगा समझ लो। पहला कंडीशन, अंदर के पृष्ठ में नियोजित अंक अगर मुख्य पृष्ठ पर अंकित नहीं है तो उसे मुख्य पृष्ठ पर अंकित करते हुए योग्य में सुधार किया जाएगा। इसका मतलब है कि जो आपका कॉपी है उस कॉपी के फ्रंट पेज में जितना नंबर आपको दिया, सपोज कर लो कि फ्रंट पेज में आपको 30 नंबर दिया है और कॉपी के अंदर में जो आपका आंसर चेक हुआ है उसको जोड़ने से अगर 40 नंबर आ रहा है, देखो टोटल मार्क्स को जोड़ के 40 नंबर आता, लेकिन फ्रंट पेज में जो है वो 30 नंबर लिखा गया है तो मिस्टेक हुआ, तो इस कंडीशन पे आपका 10 नंबर जो है उसमें जुड़ जाएगा। यानी कि आप पे विचार तब किया जाएगा जब फ्रंट पेज का सबसे पहला पेज का जो मार्क्स है, अगर वो मार्क्स आंसर शीट का मार्क्स से अगर कम गलती से लिखा गया है, उस कंडीशन पे जो है आपका मार्क्स को जोड़ा जाएगा। पहला। दूसरा, अगर कोई प्रश्नोत्तर बिना मूल्यांकन के रह गया हो तो उसे मूल्यांकन किया जाएगा। इसका मतलब है कि अगर मान लो कि अगर कोई एक क्वेश्चन था, जैसे क्वेश्चन नंबर 4 था, गलती से जो एग्जामिनर आपका कॉपी चेक किया था वो गलती से क्वेश्चन नंबर 4 को चेक करना ही भूल गया, हड़बड़ी में या गलती के कारण क्वेश्चन नंबर 4 वो चेक नहीं कर पाया, तो अगर वो क्वेश्चन नंबर 4 को नहीं चेक किया है तब वो उसको चेक करके उसका मार्क्स देगा और उसका मार्क्स जुटेगा। क्लियर है? तीसरा, अंकों के योग, अंकों का योग अगर सही नहीं है तब उसमें सुधार किया जाएगा। यानी फ्रंट पेज का जो नंबर का टोटल है उसको और हर एक क्वेश्चन का नंबर को जोड़ेगा, अगर जोड़ के दोनों बराबर नहीं है तभी आपका मार्क्स ऐड होगा, नहीं तो नहीं होगा। इसका मतलब है अगर आपको ये लग रहा है कि आपने एक क्वेश्चन लिखा है, आपने एक क्वेश्चन लिखा, आपने आंसर लिख करके आया, सपोज कर लो आपने क्वेश्चन नंबर टेन बनाया है और एग्जामिनर आपका क्वेश्चन नंबर टेन को चेक किए हैं और क्वेश्चन नंबर टेन सपोज कर लो फाइव मार्क्स का क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर टेन कितने मार्क्स का था, फाइव मार्क्स का, और आपका एग्जामिनर कॉपी चेक किया और फाइव मार्क्स पे वो आपको चेक करने के बाद आपको वो चार नंबर दिया है और आपको ये लगता है कि रीचेक करने से आपका वो चार नंबर पांच में बदल जाएगा, तो नहीं, जिस क्वेश्चन को चेक कर लिया गया है, जिस क्वेश्चन में नंबर दे दिया गया है, उसका चेक दोबारा नहीं होगा। समझ में आया? चेक सिर्फ कब होगा, अगर आंसर शीट का जो फ्रंट पेज है वो अगर जितना क्वेश्चन चेक हुआ है उन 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 क्वेश्चन से अगर उन नंबर से अगर मैच नहीं किया तब होगा। अगर कोई आंसर को गलती से चेक करना भूल गया है तब उसका नंबर ऐड होगा, और अगर फ्रंट पेज का और बाकी पेजेज का नंबर टोटल सेम ना हो तब चेक किया जाएगा। अगर आप कोई क्वेश्चन को बनाए हैं और एग्जामिनर उस क्वेश्चन को चेक कर लिए हैं और उस क्वेश्चन का वो नंबर भी दे दिया है, उस कंडीशन पे वो कॉपी आपका चेक नहीं होगा और ना वो क्वेश्चन आपका चेक होगा। क्लियर है? इसका मतलब है कि अगर आपने सारा क्वेश्चन का आंसर लिखा है और एग्जामिनर अगर उस क्वेश्चन को चेक किया है, पांच नंबर के जगह आपको तीन नंबर दिया, चार नंबर के जगह आपको दो नंबर दिया, और आपको ये लगता है कि नहीं हम बहुत अच्छा लिखे थे और रीचेक में मेरा नंबर बढ़ेगा, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उन कंडीशंस में आपका कॉपी चेक होगा ही नहीं। ये हम नहीं बोल रहे, ये खुद देखो काउंसिल के द्वारा बोला गया है। तो आप बताओ अगर ऐसे कंडीशन है तो क्या स्क्रूटनी टेस्ट करवाने से कोई फायदा है? लेकिन स्क्रूटनी टेस्ट मेरे हिसाब से उन स्टूडेंट को करना चाहिए जो एक या दो नंबर के लिए रह गए हैं। एक या दो नंबर से फर्स्ट डिवीजन छूट गया, दो तीन नंबर से अगर मान लो उनका किसी कारण से जेईई या मेंस के लिए वो लोग एलिजिबल नहीं हो पा रहे, तो दो तीन नंबर तक के लिए रिस्क ले सकते हो। लेकिन वहीं अगर आप सोचोगे कि सत्रह नंबर, अठारह नंबर, बीस नंबर, तीस नंबर तक आपका बढ़े, तो ऐसा नहीं होगा। एक दो तीन चार नंबर है उतना तक है तो आप इसका स्क्रूटनी टेस्ट भर के देख सकते हो। अगर उतना नहीं है तो हम सजेस्ट करेंगे कि स्क्रूटनी टेस्ट मत भरना, कोई बेनिफिट नहीं होगा आपको। इससे अच्छा अगर फेल हो गए हैं तो आप कंपार्टमेंटल दो, नहीं तो इंप्रूवमेंट देना, ठीक है। अब देखो नीचे क्या बोल रहा है, स्क्रूटनी के लिए आवेदन देने वाले छात्रों को स्पष्ट किया जाता है कि स्क्रूटनी के तहत मूल्यांकित प्रश्नों का मूल्यांकन नहीं किया जाता है। देखो साफ साफ बोला कि जिन कॉपी, जिन आंसर्स को चेक कर लिया गया है उस आंसर को दोबारा चेक नहीं किया जाता है, जिससे अंक वृद्धि की संभावना कम होती है। अब अगर जो आंसर चेक हो चुका है उस आंसर को अगर दोबारा चेक करेगा ही नहीं तो नंबर बढ़ने का चांसेस तो ऑलरेडी घट जाएगा।
अर्थात वार्षिक परीक्षा 2024 के अनुत्तीर्ण छात्रों को सलाह दी जाती है कि इस स्क्रूटनी के फल फलाफल की प्रतीक्षा किए बिना संपूरक यानी कि कंपार्टमेंटल परीक्षा 2024 अथवा वार्षिक परीक्षा 2025 यानी कि इंप्रूवमेंट परीक्षा जो 2025 में होगा के लिए परीक्षा आवेदन प्रपत्र भर सकते हैं। देखो काउंसिल ने भी ये साफ साफ बोल दिया कि जो कॉपी दोबारा दो कॉपी चेक हो चुका है उस कॉपी को दोबारा, उस आंसर को दोबारा चेक नहीं किया जाएगा, इसलिए नंबर बनने का चांसेस बहुत कम है। इससे अच्छा है कि अगर आप, आप ये चाहते हैं तो या तो आप कंपार्टमेंटल दे दो या तो फिर आप जो इंप्रूवमेंट एग्जाम होगा उसके लिए भर दो। अच्छा, इंप्रूवमेंट एग्जाम भी इन्हों, इनका कहना है कि इंप्रूवमेंट एग्जाम देखो 2025 में होगा, लेकिन हालांकि 22 सितंबर 2023 को jac board के तरफ से जो नोटिस आया था उसमें यह बताया गया था कि भाई इस साल जो 2024 में जो इंप्रूवमेंट एग्जाम होगा वो कंपार्टमेंटल एग्जाम के साथ ही साथ होगा, ताकि स्टूडेंट को एक साल का वेट ना करना पड़े। लेकिन देखो यहाँ पे ये लोग फिर मेंशन कर रहा है कि जो परीक्षा 2025 में होगा तो उस समय आप इंप्रूवमेंट का एग्जाम दे सकते हो। समझ में आ रहा है? अब इंप्रूवमेंट एग्जाम क्या होगा कैसे नहीं होगा इसके लिए कुछ दिन हम लोगों को वेट करना होगा। आगे निर्धारित तिथि के बाद आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी कि वो जो 2 मई से लेकर के 17 मई तक डेट है, अगर 17 मई पार हो जाता है तो उसके बाद आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा। निर्धारित तिथि के बाद अथवा डाक, कुरियर, ईमेल या अन्य किसी माध्यम से भेजा गया स्क्रूटनी हेतु आवेदन स्वीकारनीय नहीं होगा, यानी डेट खत्म हो गया तो स्वीकारनीय नहीं होगा। अब फाइनली बच्चा, अब हम आपसे पूछते हैं कि अब आप हमको सोच के बताओ कि क्या आपको स्क्रूटनी का फॉर्म भरना चाहिए या नहीं। हम बोलेंगे सर अगर 1-2 नंबर से अगर आप फर्स्ट डिवीजन से रह गए, 1 2 3 नंबर से अगर आपका जेईई मेंस के लिए 75% नहीं आ पा रहा है तो इस कंडीशन पे आप स्क्रूटनी टेस्ट दो, स्क्रूटनी टेस्ट के लिए फॉर्म भर दो। लेकिन अगर आपको ये लगता है कि सर जी, अगर आपको ये लगता है कि सर जी आ, हम जो है 8 नंबर, 10 नंबर, 15 नंबर, 20 नंबर के लिए फेल हो गए या कम नंबर आया तो इतना मार्क्स आपका नहीं बढ़ेगा, इसके लिए आपको स्क्रूटनी टेस्ट देना सिर्फ समय और पैसा का बर्बादी होगा और कुछ नहीं। तो इस कंडीशन पे मेरा तो यही सजेशन होगा, इतना ज़्यादा नंबर बढ़ने का उम्मीद मत रखो, 1-2 नंबर बढ़ा तो बढ़ा, नहीं तो नहीं के बराबर आपका नंबर बढ़ेगा। इससे अच्छा कंपार्टमेंटल या आप इंप्रूवमेंट का तैयारी कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपका मन, आपको जो अच्छा लगे आप अपने टीचर से, अपने पेरेंट्स से, अपने ट्यूशन वाले सर से बात करो। बात करने के बाद आपको जो डिसीजन अच्छा लगता है वो आप हमको आप, आप जो है वो कर सकते हो। फिर भी अगर आप लोगों को कोई हेल्प चाहिए तो मुझे पता है कि मेरा मोबाइल नंबर आप सभी लोगों के पास है, तो आप लोगों को जब भी मेरा जरूरत होगा आप लोग हमसे जो है वो कॉल में बात कर सकते हो। बाकी सारा डिटेल्स हम यूट्यूब चैनल पे और Rahul commerce academy Telegram channel पे देते रहते हैं, तो इन दोनों जगह आप लोग हमको फॉलो करके रख सकते हो। कोई भी न्यूज नोटिफिकेशन अपडेट आएगा, हर चीज का जानकारी हम आप लोगों को वहां प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। चलो बाय, टेक केयर।